और इसलिए सदन का चलना बहुत जरूरी है, यह सभी दल के युवा सांसोदों का खास तोरवर स्वर निकलता है सुद्कालिन सत्र का आज प्रथम दिवस है यह सत्रम महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि 15 अगस के पहले हम मिले थे 15 अगस को आज़ादी के 75 वर्ष पुर्ण हुए है और अब हम अमृत काल की यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं एक ऐसे समय हम लोग आज मिल रहे हैं जब देश को हमारे हिंदुस्तान को जी ट्विंटी की मेजबानी का अवसर मिला है विश्व समुदाय में जिस प्रकार से भारत का स्थान बना है जिस प्रकार से भारत से अपेक्षाएं बड़ी है और जिस प्रकार से भारत वैश्विक मंच पर अपनी भागिदारी बढ़ाता जा रहा है ऐसे समय यह जी ट्विंटी की मेजबानी भारत को मिलना एक बहुत बड़ा अवसर है यह जी ट्विंटी समीट यह सिर्फ एक डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं है लेकिन यह जी ट्विंटी समीट एक समयगर रूप से मैं भारत के सामर्थ को विश्व के सामने प्रस्तित करने का अवसर है इतना बड़ा देश मदरब डेमोक्रेसी इतनी विविदत आएं इतना सामर्थ पूरे विश्व को भारत को जानने का बहुत बड़ा आवसर है और भारत को पूरे विश्व को अपना सामर्थ जताने का भी बहुत बड़ा आवसर है पिछली दिनों मेरी सभी दल के अधिक्षों से बहुती सानुकुल वातावण में चर्चा हुई है सदन में भी इसका प्रतिविम जुरुन नजर आएगा सदन से भी वही स्वर उठेगा जो भारत के सामर्थ को दुनिया में प्रस्तूत करने के लिए काम आएगा इस सत्र में देश को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए बर्तमान वैश्वित परिस्तित्यों में भारत को आगे बढ़ाने के नई अवसर उन सब को ध्यान में रख करके कई महत्वपून निर्णाई सत्र में करने का प्रयास होगा मुझे विश्वास है कि सभी राजरितिक दल चर्चा को और मुल्लिवृद्धी करेंगे अपने विचारों से निर्णयों को नई ताकत देंगे दिशा को और स्पस्त दुप से उजागर करने में मदद करेंगे पार्लामेंट के इस ट्रम का कारकाल का जो समय अभी बचा है मैं सभी पार्टी के लीडर्स को और सभी फ्लोर लीडर्स को बहुती आग्रह करना चाहता हूँ कि जो पहली बार सदन में आये हैं जो नए सांसद है जो युवा सांसद है उनके उजवल भविशक के लिए और लोक तंत्र की भावी पीड़ी को तयार करने के लिए हम जादा से जादा अवसर उन सब को दें चर्चाओं में उनका भागीदारी बढ़े पिछले दिनों करीब करीब सभी दलों के किसी ने किसी सांसद से मेरी अनपचारीक मुलागा दे जब भी हुई है एक बात जुरूर सब सांसद कहते हैं कि सदन में होहला और फिर सदन सगीत हो जाता है उससे हम सांसदों का नुक्षान भावत होता है युवां सांसदों का कहना है कि सत्र न चलने के कारण चर्चा न होने के कारण हम जो यहां सीखना चाहते हैं हम जो समझना चाहते हैं क्योंकि यह लोकतंत्र की बहुत बड़ी विश्विवजान है हम उससे अच्छूत रह जाते हैं हमें वो सभागे नहीं मिल रहा है और इसलिए सदन का चलना बहुत जरूरी है है ये सभी दर के युवाइस सांसुदों का खाश्च तोर पर उर्रस निकलता है BijATHAN कि मैं समझता हो कि कि और विपरक्ष्ट के जो सांसुद उनका भी यह कहेजया कि हाओ कि कांविद्ग में हमें बड़ाइब बोलने का अश्वर नहीं मिलता है उसके कारण सदन सगीद हो जाता है उसके कारण हो अल्ला होता है उसके कारण हमें बहुत नुक्षाद होता है मैं समझता हूं कि सभी फ्लोर लीडर सभी पार्टी लीडर हमारे इन सांसदों की वेदना को समझेंगे उनके विकास के लिए देश के विकास में उनके सामर्थ को जोड़ने के लिए उनका जो उत्सा है उमंग है उनका जो तजुर्वा है उन सब का लाब देश को मिले निर्णव में मिले निरे प्रक्रियाओं में मिले ये लोग तंत्र के लिए बहुत आवश्चक है मैं बहुत ही आंग्रह के साथ सभी दलों से सभी सांसदों से इस सत्र को और अधिक प्रोड़क्टिव बनाने की दिफा में सामुहिक प्रयास हो इस सत्र में एक और भी सवभाग्य हैं कि आज पहली बार हमारे उपराश्ट पती जी राजसभागे सभावती के रूप में अपना कारकाल प्रारंब करेंगे उनका ये पहला सत्र होगा और पहला दीन होगा जिस प्रकार से हमारे राश्ट पती द्रोपदी मुर्मुजी ने भारत की महान विरासत हमारी आदिवासी परंपराओं के साथ देश को गवरों बढ़ाने में बहुत बड़ी भूमिकाने भाई हैं उसी प्रकार से एक किसान पुत्र उप्राश्ट पधिपद और आज राश्ट सभा के सभापती के रूप में देश के गवरों को बढ़ाएंगे सांसदों को प्रेरित करेंगे प्रोट्साहित करेंगे उनको भी मेरी तर्फ से मैं अनेक अनेक शुपकावनाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद सात्यों नमस्कार